जम्मू कश्मीर बैंक एस्पिरेंट्स ने जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट में एक रिट पिटिशन दायर की थी और उस रिट पिटिशन पर जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट ने आज जो ऑर्डर दिया है उसमें ये कहा है कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट को थोड़ा डिले किया जाए। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 20 जून से होनी थी, अब ये कहा गया है उस डेट को थोड़ा और डिले कर दिया जाए। इस रिट पिटिशन में और क्या कुछ है, इस पर बात करने मेरे साथ जुड़ चुके हैं Jammu Kashmir high court bar association Jammu के बार प्रेसिडेंट और भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता एडवोकेट Abhinav Sharma. अभिनव जी, स्वागत है आपका स्ट्रेट लाइन में। सबसे पहले आपसे यही समझना चाहूँगी कि इस रिट पिटिशन में क्या ये स्टे है, क्या इसे कई लोग कह रहे हैं, र्यूमर्स चल रहे हैं कि this is an this is like a stay, क्या ये स्टे है या ये एक्सटेंशन है? I would like to I would like for you to clarify.
देखिए, legally speaking the court court ने क्या कहा है, कोर्ट ने डायरेक्ट स्टे नहीं दिया है, लेकिन इनडायरेक्टली आप इसको स्टे बोल सकते हैं। कोर्ट ने ये ऑर्डर किया है कि कंट्रोवर्सी की नेचर देखते हुए और सबसे पहले एक प्रिलिमिनरी इशू डिसाइड करना है, whether a writ petition in the High Court of J and K under Article 226 of the Constitution of India against J and K Bank is maintainable or not. क्योंकि रिट पिटीशन जो है वो सभी डिपार्टमेंट्स के खिलाफ नहीं की जा सकती। रिट पिटीशन उन डिपार्टमेंट्स या उन अथॉरिटीज़ के खिलाफ की जा सकती है जो अथॉरिटीज़ स्टैचुटरी हों, किसी एक्ट के अंडर कॉन्स्टिट्यूट हुई हों या क्रिएट हुई हों, या कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हो, या कोई स्टेट अथॉरिटी हो, सेंट्रल अथॉरिटी हो, या एक कोई और अथॉरिटी हो, ना वो स्टेट हो ना सेंट्रल हो, लेकिन वो पब्लिक ड्यूटीज़ डिस्चार्ज करती हो। ठीक। अब क्या हुआ, 95 में ये कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई थी, तो उसके बाद जे एंड के हाई कोर्ट के एक फुल बेंच ने, फुल बेंच होता है जिस तीन जजों की खंडपीठ होती है, आ, फारूक अहमद टैंकी कुछ ऐसे नाम था उसका, versus J and K bank. उसमें उन्होंने ये कहा कि J and K Bank is not a state within the meaning of Article 12 of the Constitution of India and is not amenable to writ jurisdiction of High Court under Article 226 of the Constitution of India. तो इसलिए हाई कोर्ट ने आज जो ऑर्डर किया है उसमें पहले ये राइडर इम्पोज किया है कि पहले हम ये डिसाइड करेंगे कि ये writ petition J and K Bank के खिलाफ मेंटेनेबल है कि नहीं। उसके लिए एडवोकेट जनरल को रिक्वेस्ट की है कि वो नेक्स्ट डेट पे असिस्ट करें कोर्ट को, क्योंकि ये बड़ा एक वाइटल, इंपॉर्टेंट और फार रीचिंग कॉन्सिक्वेंसेस का एक इशू है। और साथ में कोर्ट ने एक डायरेक्शन दी है बैंक को कि आप एक ऑर्डर कीजिए जिससे ये लिंक जो है इसकी डेट एक्सटेंड की जाए। तो ये इनडायरेक्टली या डायरेक्टली भी कह सकते हैं आप, प्रोसेस तो डेफर हो गया, टेम्परेली हो गया, थोड़े दिनों के लिए हो गया। आप ये देखें नेक्स्ट डेट इसमें कौन सी फिक्स हुई है, 26 जून।
छब्बीस छब्बीस जून।
अब 26 जून को कोर्ट क्या इसमें आर्गूमेंट सुनती है मेंटेनेबिलिटी के या नहीं सुनती, या बैंक अथॉरिटीज़ टाइम लेती हैं इसमें रिप्लाई देने का, तो कई प्रोसीजरल रैंगल्स होते हैं, ये आगे भी जा सकता है, लेकिन ये प्रोसेस जो है डेफर हो चुका है।
हम्म। लेकिन शुरुआत में आपसे समझना चाहूँगी कि जो प्रीलिमिनरी ऑब्जेक्शन भी उठाया गया है वो यही है कि पहले ये बताना पड़ेगा कि जम्मू कश्मीर बैंक स्टेट है या नहीं है। आपको नहीं लगता कि इसी की आर्गूमेंट्स में मामला बहुत लंबा खिंच जाएगा और इस ऐसे में जो पिटिशनर्स हैं उनका जो पर्पज़ है कि जो हमारी recruitment क्वाश की गई है, हमारी recruitment के रिजल्ट निकाले जाएं या उन, उन्हें कोई बेनिफिट मिले, उनके लिए मामला बहुत लंबा खिंच जाएगा।
देखिए, कोर्ट में जब भी कोई मैटर जाता है टाइम तो उसमें लगता है, और ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर है, ये एक ऑर्डिनरी और रूटीन मैटर नहीं है। ये मैटर है जिसमें एस्पिरेंट्स का एक व्यू है, बैंक अथॉरिटीज़ का दूसरा व्यू है, और कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जिन्होंने ये डिसीजन लिया उनका एक व्यू है। अब ये है कि ये जो इशू है, जो प्रिलिमिनरी इशू है मेंटेनेबिलिटी का, इसमें मुझे नहीं लगता इतना टाइम लगेगा, क्योंकि ये एक लीगल इशू है। लीगल इशू में आर्गूमेंट्स होते हैं, ये एक दिन में डिसाइड हो सकता है। तो जो देखिए, मैंने ऑर्डर पढ़ लिया आज, रिट तो, रिट तो मैंने पढ़ी नहीं, ऑर्डर पढ़ लिया। ऑर्डर पढ़ते ही मुझे पता चल गया कि ये रिट क्यों फाइल हुई है। हुआ ये, जब हाई कोर्ट की पहले जजमेंट आई थी जिसमें उन्होंने कहा था जे एंड के बैंक के खिलाफ writ petition maintainable नहीं है, उसके बाद कुछ डेवलपमेंट्स हुई। कुछ डेवलपमेंट्स ये हुई कि राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के अंडर बैंक ने अपने आप को खुद लाया, तो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के अंडर पब्लिक अथॉरिटी एक होती है, तो जो पब्लिक अथॉरिटी की डेफिनेशन में फॉल करे उसको आरटीआई एक्ट के अंडर इंफॉर्मेशन देनी पड़ती है।
जम्मू कश्मीर बैंक
वो बैंक ने खुद डिसीजन लिया। एक ये सर्कमस्टांस प्लीड किया है पिटिशनर्स ने अपनी रिट में। दूसरा उन्होंने कहा है जी जब वो जब पहली जजमेंट आई थी तब 38% शेयर था शायद स्टेट का, financial share J and K bank में, शेयर कैपिटल। अब शायद वो कह रहे हैं 68% है कि कुछ इतना है,
पहले 53 के करीब था, अब 68 के करीब है।
68 के करीब है। तो ये कुछ सर्कमस्टांसेस हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि सिंगल जज
हम्म।
इस पे रूल कर सके कि बैंक के खिलाफ writ petition maintainable है। या तो ये मैटर दोबारा फुल बेंच में जाएगा, क्योंकि पहले फुल बेंच की जजमेंट है तीन जजेस की, उसको रिव्यू तीन ही जज कर सकते हैं, तो इसमें टाइम तो लगेगा, क्योंकि तीन जजों की खंडपीठ नॉर्मली हाई कोर्ट में इतनी जल्दी नहीं बनती।
हम्म।
हाँ, अब काफ़ी ज़्यादा जजेस की अपॉइंटमेंट एलिवेशन हो चुकी है। पिछले तीन चार महीने में आपने देखा कि पांच नए जज बने हैं, तो शायद चीफ जस्टिस मैडम इसमें जल्दी बेंच कॉन्स्टिट्यूट करें। हालांकि अभी रेफर नहीं हुआ थ्री जजेस बेंच को, हो सकता है नेक्स्ट डेट पे ये थ्री जजेस बेंच को रेफर किया जाए।
एक और मामला जो ऑर्डर पढ़ के समझ आया वो ये था कि रिस्पोंडेंट्स का ये कहना है कि ये फैसला जम्मू कश्मीर की सरकार का था, जबकि रिस्पोंडेंट का ये कहना है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने इंडिपेंडेंटली जो है इस पर डिसीजन लिया है। तो क्या ये भी एक पेच बन सकता है?
ये देखने वाली बात है। देखिए, जो अगर यूटी एडमिनिस्ट्रेशन ने डिसीजन लिया है तो फिर ये पिटिशनर्स के हक में जाता है। क्यों? इससे प्रूव होता है कि जे एंड के बैंक पे यूटी एडमिनिस्ट्रेशन का एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है। तो जिस अथॉरिटी पे एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल स्टेट गवर्नमेंट या यूटी एडमिनिस्ट्रेशन का हो, तो वो अथॉरिटी पब्लिक अथॉरिटी के परव्यू में आती है, पब्लिक फंक्शन डिस्चार्ज करती है। उसके खिलाफ उसके लिए सुप्रीम कोर्ट का व्यू ये है कि writ petition मेंटेनेबल है। अब ये देखना है, चूँकि नॉर्मली बैंक जो है, ये जे एंड के बैंक जो है, एक कंपनी है registered under Companies Act, dealing with banking business, लेकिन ये एक वाहिद बैंक है जिसमें स्टेट का इतना शेयर है। अब ये सारी सारे इश्यूज ये देखने पड़ेंगे, स्टेट का फाइनेंशियल कंट्रोल कितना है, एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल कितना है, सुपरवाइजर यूटी का फाइनेंशियल कंट्रोल कितना है, एडमिनिस्ट्रेटिव कितना है, सुपरवाइजरी कंट्रोल कितना है, और बैंक जो है बैंकिंग बिजनेस में जो काम कर रहा है, क्या ये पब्लिक ड्यूटीज डिस्चार्ज कर रहा है। जैसे सुप्रीम कोर्ट ने प्रदीप कुमार विश्वास और जी टेलीफिल्म के केस में इवन की बीसीसीआई जो एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन थी, Board of Cricket Control in India, उसके खिलाफ writ petition मेंटेनेबल थी। तो जे एंड के बैंक भी एक अथॉरिटी है और उसमें कहा है सुप्रीम कोर्ट ने कि बीसीसीआई जो है पब्लिक फंक्शन डिस्चार्ज कर रहा है। हो सकता है यहाँ पे भी ये फैसला आ जाए, J and K bank public function discharge कर रहा है और अगर पब्लिक ड्यूटीज डिस्चार्ज कर रहा है तो writ petition मेंटेनेबल है।
Another thing I would like to mention is that यहाँ पर एक आरटीआई का भी मेंशन किया गया है, जिस आरटीआई में ये बताया गया है कि जम्मू कश्मीर बैंक ने ये कहा कि the order regarding the scrapping of PO and BAS exam has been issued by the government, not by the bank. Thus the ownership of this order lies with the government. तो can this also work against the respondents?
देखिए, ऐसा है, this is a matter inter se between the UT administration and the banking authorities. I have no comments to advance on this. No, अब फैक्चुअल पोजीशन क्या है ये तो ऑर्डर देख के पता लगेगा कि यूटी एडमिनिस्ट्रेशन की एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल का डिसीजन है या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का डिसीजन है। तो ये देखना पड़ेगा कि जो इन रिकॉर्ड, जब भी कोई ऑर्डर होता है उसका रिकॉर्ड मेंटेन होता है, एक फाइल मेंटेन होती है, नोट्स पुटअप होते हैं, नोट्स स्टडी होते हैं, अप्रूव होते हैं, डिसअप्रूव होते हैं। अब ये देखना है ये जो ऑर्डर हुआ स्क्रैपिंग का, ये किसके बेस पे हुआ है, यूटी एडमिनिस्ट्रेशन के एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल के ऑर्डर के बेस पे या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के। ये तो बैंक का रिकॉर्ड ही बता सकता है कि इस ऑर्डर को पास करने के पीछे बेसिस क्या है।
तो आपको लगता है कि जो सीक्रेसी अभी तक मेंटेन की गई थी कि स्क्रैपिंग हुई, अभी तक जो है एस्पिरेंट्स ये जानने की कोशिश करें कि स्क्रैप हुआ क्यों, तो वो अब ये कोर्ट में मामला जाने से कम से कम मालूम चलेगा कि आखिर ये recruitment स्क्रैप क्यों हुई।
क्योंकि कोर्ट ने नोटिस निकाला है, नेक्स्ट डेट को रिप्लाई मांगा है, रिप्लाई बैंक भी अपना रिप्लाई देगा, देखेंगे अगर यूटी एडमिनिस्ट्रेशन भी इसमें पार्टी है कि नहीं।
हाँ, यूटी इसमें जे एंड के, हाँ, यूटी, यूटी भी पार्टी है इसमें।
अब एडवोकेट जनरल के पास भी मामला गया तो यूटी एडमिनिस्ट्रेशन
जे एंड के यूटी अपना सेपरेट रिप्लाई फाइल करेगी, जे एंड के बैंक अपना सेपरेट रिप्लाई फाइल करेगा, दोनों के अलग अलग एडवोकेट्स होंगे। तो देखते हैं अब क्या वो प्लीड करते हैं, क्या वो डिफेंस लेते हैं, क्या वो किसको एट्रीब्यूट करते हैं, वो तो रिप्लाई से पता चलेगा।
वहीं बात करते हैं SRO 202 की, क्योंकि उसके अमेंडमेंट का भी ऑर्डर आ चुका है और ऑर्डर में ये कहा गया है, ऑर्डर में प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट दिया गया है, रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट नहीं दिया गया है, तो उसे आप किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, मैं SRO 202 पे आने से पहले आपको इसी बैंकिंग एसोसिएट्स और प्रोबेशनरी ऑफिसर्स पे एक छोटी सी चीज़ कहूँ। आपने पहले भी मेरे इंटरव्यू किए इस पे, मैंने आपको इसमें कहा था कि काफ़ी इसमें कॉम्प्लिकेसी है, काफ़ी इसमें इश्यूज हैं और अल्टीमेटली लिटिगेशन होगी। आज ये साबित हो गया जो मैंने कहा था कि इसमें लिटिगेशन होगी और लिटिगेशन के चांसेस बहुत ज़्यादा थे। ये देखिए, ये ऐसा एक इशू है, अगर गवर्नमेंट इसको यूटी एडमिनिस्ट्रेशन या जे एंड के बैंक इसको स्क्रैप नहीं करता तब भी लिटिगेशन होनी थी, स्क्रैप हुआ तब भी लिटिगेशन हुई। अगर स्क्रैप नहीं करता लिटिगेशन क्यों होनी थी, मैं बताता हूं आपको। देखिए, पीओस का, पीओस की एप्लीकेशंस इनवाइट की गई स्टेट वाइज, राइट, उसमें डिस्ट्रिक्ट वाइज नहीं लिखा था। एग्जाम हो गया प्रिलिमिनरी, लेकिन रिजल्ट निकाला डिस्ट्रिक्ट वाइज, राइट, शोर मचा, ह्यू एंड क्राई हुआ।
वहीं पर मैटर बनता।
पुराने गवर्नर साहब ने रिजल्ट जो है यूनिफॉर्म कर दिया, ना डिस्ट्रिक्ट वाइज रखा ना स्टेट वाइज रखा, 45% अक्रॉस the board.
यहाँ पर भी ये लगता है ना कि प्रोबेशनरी ऑफिसर के मामले में ये सही लगता है, लेकिन बैंकिंग एसोसिएट बीच में या तो खुद ही घसीटा गया।
वही बता रहा हूँ ना, वो रिजल्ट स्टेट वाइज रहा ना वो डिस्ट्रिक्ट वाइज रहा, ठीक। अब जिनके 45% से कम आए उन्होंने कोर्ट में चले जाना था कि जनाब एप्लीकेशंस इनवाइट की स्टेट वाइज, रिजल्ट निकाला प्रिलिमिनरी का डिस्ट्रिक्ट वाइज, ना इसको स्टेट वाइज रखा ना डिस्ट्रिक्ट वाइज रखा, आपने यूनिफॉर्म 45 कर दिया। तो 45 क्यों किया, 40 कर देते। अगर 40 करते तो कुछ और ने आना था, 38 क्यों नहीं किया, फिर 33 वाले ने आना था, 33 क्यों नहीं किया। इसमें लिटिगेशन जो थी वो इनएविटेबल थी, लिटिगेशन होनी होनी थी। ये मैं आज बैंकिंग एसोसिएट्स को भी, प्रोबेशनरी ऑफिसर्स को भी, जो फ्यूचर में अब अप्लाई करने जा रहे हैं उनको भी, बैंकिंग अथॉरिटीज़ को भी ये क्लियर कर दूं, ये आज जो प्रॉब्लम क्रिएट हुई है इसका एक ही आदमी रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए, और वो है परवेज़ अहमद, जो पहले चेयरमैन थे। ये सब उनके करने, उनकी एक्शन के कारण जो उन्होंने डिस्ट्रिक्ट वाइज रिजल्ट निकाला, अगर वो नहीं निकला होता आज ये कंट्रोवर्सी नहीं होती।
यहाँ तक आपने SRO 202 की बात की। देखिए, SRO 202 पे भी मैंने आपको कहा था, SRO 202 is unconstitutional, was unconstitutional, गैर संवैधानिक था, क्योंकि जो लोग 202 के अंडर लगे और जो लोग 202 के पहले लगे, ठीक, चाहे वो टीचर लगे, चाहे वो जूनियर असिस्टेंट लगे, चाहे वो अकाउंट्स असिस्टेंट लगे, चाहे वो सुपरवाइजर लगे किसी डिपार्टमेंट में, सभी पोस्टों के लिए क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड रूल्स में सेम थी। अगर टीचर की क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट है तो 202 वाले भी ग्रेजुएट थे, 202 से पहले वाले भी ग्रेजुएट थे। जूनियर असिस्टेंट की अगर 10+2 है, ग्रेजुएट है, तो 202 के पहले वाले भी ग्रेजुएट थे, वो भी ग्रेजुएट थे। एक चीज सिमिलरिटी होगी। सिलेक्शन उनकी भी एसएसआरबी ने की, उनकी भी एसएसआरबी ने की, दो सिमिलरिटीज हो गई। नेचर ऑफ ड्यूटीज भी सेम, तीन सिमिलरिटीज हो गई। नंबर ऑफ वर्किंग आवर्स भी सेम, चार सिमिलरिटीज हो गई। एम्प्लॉयर भी सेम, पांच सिमिलरिटीज हो गई। तो फिर पे क्यों कम? 202 वालों की पे कम, 202 से पहले वालों की पे ज़्यादा।
सवाल वही है कि प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट दिया गया है, मॉनेटरी बेनिफिट जुलाई के बाद मिलेंगे।
उसके बाद उनका प्रोबेशन 2 साल का, उनका प्रोबेशन 5 साल का। मैंने कहा प्रोबेशन का ऑब्जेक्ट क्या होता है? प्रोबेशन का ऑब्जेक्ट होता है जब भी कोई सरकारी मुलाजिम लगा होता है, उसको एक टाइम के लिए उसका कंडक्ट, उसकी परफॉर्मेंस वॉच करनी होती है, क्या वो इस पोस्ट के काबिल है कि नहीं। 2 साल में अगर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को पता चल जाए नहीं इसकी परफॉर्मेंस ठीक है, वो उसको क्वासाई परमानेंट कर देते हैं, कंफर्म कर देते हैं। हम्म? एक ही पोस्ट पे 202 में टीचर लगा हुआ है, एक ही पोस्ट पे 202 के बाहर टीचर लगा हुआ है। ये कहाँ से जवाजियत आ गई, कहाँ से जस्टिफिकेशन आ गई कि 202 वालों को आपको असेस करने में 5 साल लगेंगे और 202 के बाहर जो लगा उसको 2 साल में लगेंगे? ये टोटली गैर संवैधानिक था, अनकॉन्स्टिट्यूशनल था। मैंने आपको शुरू से कहा कम से कम 4 इंटरव्यूज में, आज ये ख़त्म हुआ, लेकिन विद सर्टन मॉडिफिकेशंस। हाँ देखिए, मैंने आपको पहले भी कहा था जब ये SRO बना था, इसके पीछे ऑब्जेक्ट था फाइनेंस की कमी थी, अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा थी, सरकार ने उस टाइम ज़्यादा लोगों को अकोमोडेट करने के लिए ये रूल्स बनाए कि हम जो सैलरी एक रेगुलर टीचर को देते हैं उसी सैलरी में हम 3 या 4 टीचर क्यों नहीं लगा दें। ठीक, ये एक स्पेशल recruitment ड्राइव थी, ये टाइम स्पेसिफिक थी, ये एक पर्टिकुलर ड्राइव होनी चाहिए थी। उस ड्राइव के बाद ये रूल्स अप्लाई नहीं होने चाहिए थे, लेकिन बदकिस्मती से किसी ने इशू रेज नहीं किया। एक recruitment होनी चाहिए थी इन रूल्स के अंडर, एक ही स्पेशल recruitment जिसका नाम ही स्पेशल recruitment है, वो एक स्पेशल ड्राइव थी। उसके बाद इन रूल्स को फॉलो नहीं करना चाहिए था। जो उसके बाद फॉलो हुए हैं वो गैरकानूनी हुए हैं। अब फॉलो हो चुके हैं, लोगों ने अप्लाई कर लिया है, लोग सिलेक्ट हो गए इन रूल्स में, सर्विस भी एक्सेप्ट कर ली। अब देखिए ना, अगर आपको पता है कि मैं फॉर्म भर रही हूँ, मैं 202 में फार्म भर रही हूँ, मुझे इतनी तनख्वाह लगेगी। फिर कल जाके आप कोर्ट में ये नहीं कह सकते मुझे पता नहीं था, ठीक? या तो आपको उस टाइम कोर्ट में चैलेंज करना चाहिए था कि ये एक स्पेशल recruitment ड्राइव थी, ये एक recruitment होनी चाहिए थी इनके अंदर, उसके बाद नहीं। लेकिन लोगों ने अप्लाई किया, लेकिन देर आए दुरुस्त आए, कितना आए ये प्रैक्टिकली अब पता लगा। लेकिन इसमें 90% जो मैं समझता हूँ लोगों के साथ इंसाफ हुआ है। देखिए, सरकार ने बड़ा कुछ देखना होता है, हालांकि जब आप मांगने जाते हैं तो सब कुछ नहीं मिलता, कुछ ना कुछ रह जाता है। लेकिन हाँ, इंसान ये भूल जा, ये याद रखता है क्या नहीं मिला, ये भूल जाता है कि क्या मिल, ये भूल जाता है कि क्या मिला। कल उनके पास कुछ नहीं था, आज कुछ ना कुछ मिला। ठीक है, ये उनका अपना एक इशू है। मैं आपको लीगैलिटी की बात कर रहा हूँ। जो भी सरकार ने ऑर्डर किया, ये सबसे बड़ी जीत है बच्चों की कि 5 साल से 2 साल प्रोबेशन कर दिया। मतलब ये अब आपको जो मिनिमम पे स्केल था वो 2 साल तक ही रहा है, उसके बाद आपको रेगुलर पे स्केल मिलेगा, लेकिन वो नोशनल है, आपको एरियर्स नहीं मिलेंगे। सब्सटैंटिव ग्रेड आपको 1 जुलाई के बाद मिलेगा।
बाद मिलेगा।
ठीक है, तो मैं कहता हूँ 90% उनकी जीत है। और
बाकी 10% वाले क्या इस मैटर को लिटिगेशन में फंसा सकते हैं?
जा सकते हैं लिटिगेशन में, लेकिन स्कोप कम है, स्कोप कम है, क्योंकि उनके खिलाफ सबसे पहले ये बात आएगी कि आपने जब फॉर्म फिल किया था आपको पता था आप 202 में कर रहे हो। देखो, मैं बात कर रहा हूँ कानून की, मैं किसी का पक्ष नहीं रख रहा हूँ। आज अगर किसी को मेरी बात बुरी लगती है कि मैं ये कह रहा हूँ कि 90% मिल गया, लेकिन कल को कोर्ट में यही फैसला होगा तो फिर उनको याद आएगा जो Adv Abhinav Sharma ने कहा वो ठीक था। अब ये सबसे बड़ी जीत उनके लिए है जिन्होंने अब इन फ्यूचर अप्लाई करना है, उनके लिए रास्ते खुल गए हैं। तो ये all said and done, virtually it's a victory of youth, media and all those who stood behind the youth of J&K jointly with media persons.
इसमें एक शिक भी ऐड की गई है इस अमेंडमेंट में, ये कहा गया है कि जिन लोगों को भी बेनिफिट्स लेने हैं उन्हें पहले एक अंडरटेकिंग साइन करनी होगी कि अब जो SRO 202 है, amended SRO 202 है, उन, उससे उन्हें किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है कि उन्हें जो है नोशनल बेनिफिट्स मिलेंगे, मॉनेटरी बेनिफिट्स जो हैं जुलाई के बाद मिलेंगे। तो इस क्लॉज को आप किस तरीके से देखते हैं, क्योंकि इसी तरीके के क्लॉज जो हैं अक्सर SROs में भी ऐड किए जाते थे ताकि बाद में गवर्नमेंट पर बात ना आए कि हमने बताया नहीं।
देखिए, ये कोई भी गवर्नमेंट होती है उसका अपने काम करने का तरीका होता है। अब गवर्नमेंट ने ये ऑर्डर पास किया, गवर्नमेंट नहीं चाहती कि हम लिटिगेशन में जाएं, लेकिन अंडरटेकिंग दो तरह की होती है, एक फैक्ट्स पे अंडरटेकिंग होती है, एक अंडरटेकिंग अंडर लॉ होती है। अगर तो फैक्ट्स पे अंडरटेकिंग हो तो वो बाइंडिंग होती है। अगर किसी लीगल इशू पे अंडरटेकिंग आप दे दो तो वो अंडरटेकिंग अगर लॉ के खिलाफ जाती है तो उस अंडरटेकिंग की कोई वैल्यू नहीं होती।
तो इस अंडरटेकिंग को किस तरीके से देखें?
आप पता नहीं अंडरटेकिंग किस चीज़ की मांग रहे हैं, वो देखने को अंडरटेकिंग का फॉर्मेट क्या है वो देख के पता लगेगा।
ठीक है अभिनव जी, दूसरी बात, जो दूसरा जो लेटेस्ट रूल्स आए हैं, recruitment रूल्स आए हैं, उसमें भी ये कहा गया है कि प्रोबेशन पीरियड तो दो साल होगा उन लोगों के लिए जिन्हें रिक्रूट किया जाएगा, उस recruitment, उस प्रोबेशन पीरियड को भी दो साल एक्सटेंड किया जा सकता है अगर सरकार को लगता है कि ये जो शख्स प्रोबेशनर है उसने अभी तक क्वालिफिकेशन एक्वायर नहीं की है या एग्ज़ाम जो है अभी तक पास नहीं किया है, तो उसे भी दो साल एक्सटेंड किया जा सकता है। तो इसे किस तरह से देखते हैं?
देखिए, हमारी स्टेट में पहले ही बने हैं, कौन से? J and K Civil Servants Classification Control and Appeal Rules 1950। Probation का प्रोविज़न उधर भी है, उधर भी लिखा है कि प्रोबेशन पीरियड दो साल का है और ये एक्सटेंड भी किया जा सकता है। ये एम्प्लॉयर की मर्जी होती है। सपोज दो साल का प्रोबेशन पीरियड है, कुछ लोग होते हैं उनकी परफॉर्मेंस से पता चल जाता है कि इनकी परफॉर्मेंस ठीक नहीं है, उनको कंफर्म नहीं किया जाता, वो डिस्चार्ज कर देते हैं उनको वहीं पे। कुछ होते हैं उनकी परफॉर्मेंस बड़ी एक्सीलेंट होती है, उनको दो साल के बाद कंफर्म किया जाता है। कुछ होते हैं जिनकी परफॉर्मेंस असेस करने के बाद अथॉरिटी ये डिसाइड नहीं कर सकती कि ये इंप्रूव कर सकता है कि नहीं, उनके केसेस में प्रोबेशन पीरियड एक्सटेंड भी हो सकता है। ये जो एक्सटेंशन है इसको आप नेगेटिवली मत लो। एक्सटेंशन नॉर्मली उनके लिए है जो ग्रे एरियाज में होते हैं, जिनकी परफॉर्मेंस 50-50 होती है और ये उनको बेनिफिट देने के लिए एक्सटेंड किया जा सकता है। अगर एक्सटेंड का प्रोविज़न ना रखें तो फिर उनको अंडर कंपल्शन दो साल के बाद डिस्चार्ज करना पड़ता है सर्विस से।
लेकिन ये प्रोबेशन का जो क्लॉज है, ये क्लास फोर्थ recruitment में भी रखना, इसे आप किस तरीके से सही समझते हैं?
देखिए, प्रोबेशन का तो हर जगह है, चाहे क्लास फोर हो, लेवल फोर हो या लेवल वन हो, क्योंकि अगर आप किसी को आपने पीएन लगाया या ऑर्डरली लगाया, राइट, उसने क्या करना है? पीएन और ऑर्डरली का काम है फाइल एक टेबल से दूसरे टेबल पे, या किसी ऑफिसर को, मैं एक बात बताऊं आपको, लॉ में ऑफिसर कहीं नहीं लिखा गया है। लॉ में पीएन से लेके चीफ सेक्रेटरी तक पब्लिक सर्वेंट्स होते हैं। पब्लिक हो गई जनता, सर्वेंट होगी नौकर, मतलब ये जनता के नौकर होते हैं। और जनता की नौकरी करने के लिए सरकार इनको लाखों रुपया तनख्वाह देती है, लाखों रुपया। जो कमीशन सेक्रेटरीज होते हैं इनकी दो दो लाख रुपया पे सैलरी होती है, फिर इनको सरकारी बंगले मिलते हैं, सरकारी गाड़ियाँ मिलती हैं, सरकारी ड्राइवर मिलते हैं, उसके बाद दो ढाई सौ लीटर पेट्रोल फ्री होता है, फिर और बड़े अलाउंसेज होते हैं। इस, ये किस लिए मिलते हैं? मैं नहीं ये कहता कि ये डिज़र्व नहीं करते, जो ऑनेस्ट हैं, जो डेडिकेशन के साथ काम करते हैं, उनका ये राइट है, लेकिन किस लिए मिलते हैं? जनता की नौकरी करने के लिए, ठीक। और ये पब्लिक सर्वेंट्स होते हैं, और पब्लिक सर्वेंट मैंने आपको कहा पीएन से लेकर चीफ सेक्रेटरी तक होता है, राइट। प्रधानमंत्री ने खुद कहा मैं जनता का सेवक हूं, तो बिल्कुल ठीक कहा, लोग इसको बेशक अदरवाइज लें। अब अगर आपने गेस्टेड ऑफिसर को प्रोबेशन पे रखना है तो इसलिए रखना है कि उसकी परफॉर्मेंस देखनी है कि एक बड़ी पोस्ट पे है तो काम करने के काबिल भी है कि नहीं है।
पीएन की भी परफॉर्मेंस देखनी है।
फिर पीएन की क्यों नहीं देखनी? मैं ये कह रहा हूँ चाहे उसने फाइल उठानी है, चाहे उसने पानी पिलाना है, चाहे चाय का कप पकड़ना है, लेकिन अगर उसका कंडक्ट ऐसा है कल को किसी ऑफिसर को गाली निकाल दे, किसी को मारना शुरू कर दे, तो वो ऐसे एम्प्लॉयज़ को सर्विस में नहीं रखना होता, वो मिसकंडक्ट होता है। तो इसलिए प्रोबेशन जो है हर एक लेवल की पोस्ट के लिए ज़रूरी है।
बहुत बहुत शुक्रिया अभिनव जी। तो आपने साफ तौर पर सुना कि जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट को, हाई कोर्ट का जो ऑर्डर आया है जम्मू कश्मीर बैंक की recruitment के मामले पर, उन, उस मामले में भी इनका साफ तौर पर कहना है कि अब जब 26 जून को हियरिंग होगी तो मालूम चलेगा कि ये मामला और कितना लंबा चलेगा। साथ ही में SRO 202 के अमेंडमेंट को इन्होंने कहा कि एक विक्ट्री है यूथ के लिए। तो फिलहाल इस मुलाकात से भी मुझे दीजिए इजाज़त, देखते रहें thestraightline न्यूज़।